आदर दिये हमारे कस्वा थाना भवन के अध्धक्षा रफद परवीन जी हमारे फुरू चेर्मेन इंतिजार अजीर और ईयो रवी अधव जी और सभी सम्मानित सभासत गन्द करमचारी गन्द और थाना भवन से आए सभी लोग सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आज सुभह से मेरी आखे कुछ नमी नमी सी है और पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि कहीं कुछ कमी कमी सी है और कमी कमी क्या है कमी ये है कि जो हमारे देश पर बनिदान हो गए वो बीर सकूत आज हमारे बीच मौजूद नहीं है लेकिन उन्होंने हमें जाते जाते कुछ कहा था उन्होंने हमें कहा था कि जब शहीदों की अर्थी उठे धूम से देश वालों तुम आसू बहाना नहीं उस घरी तुमने भुलाना नहीं ये तो आप सबी जानते ही हैं कि आज 26 जनुवरी है 26 जनुवारी सन 1950 को हमारा देश घंतंद रुआ था यानि कि हमारे देश में अपने कानून लादू ने थे 15 अगस सन 1947 को हमारा देश आजाग तो हो गया था लेकिन इसमें अंग्रेजों के बनाएवे कानून ही लादू थे और डॉक्टर धीन राओं बेड़कर और अन्ने महापुष्णों ने मिलकर हमारे सविधान को लिखा और आज ही के दिन 26 जनुवरी सन 1950 को उसे लादू किया गया में दोस्तों आजादी आजादी और गुलामी के बारे में हम और आप लोग नहीं जानते कि आजादी क्या होती है और गुलामी क्या होती है क्योंकि हम और आप लोगों ने आजादी और गुलामी देखी कहा है हमें नहीं मालूब अगर आजादी या गुलामी के बारे में पूछना है तो कैद में पढ़े वे उस मंची से पूछिए जो पिंजरे में कैद है वो बताएगा आपको कि आजादी क्या होती है और गुलामी क्या होती है या फिर जेल में कैद उस रेक्टी से पूछिए जो आज इवन करावाज की सजा जहला है वो बताएगा आपको कि आजादी क्या होती है गुलामी क्या होती है हम और आप लोगों को आजादी और गुलामी के बारे में नहीं पता हमें को सिर्फ आज के इस यूर्बे इस वर्तमान समय में सिर्फ इतना पता है कि ये हिंदू है, ये मुसल्मान है ये सिख है, ये इसाई है आप सी इस्षा जनन में हम इस तरीके से लिप्ट हो चुके है कि ऐसा लग रहा है कि अब इस भारत का इस देश का क्या होगा अरे याद कीजिए उन देश वक्तों को जिनों ने अपने खुन का कत्रा कत्रा हमें आजादी दिलाने के लिए बहा दिया याद कीजिए अलालाज पत्राय को जिनों ने कहा था कि मेरे शहीर पर पड़ी लाठी किये एक चोट बिर्टी शर्दार के ताबूत की कील साबित होगी याद कीजिए सुभाचंद्र बॉस को जिनों ने कहा था कि तुम मुझे खुन दो मैं तुम्हे आजादी दूँगा याद कीजिए मौनाना पुल कराम अजाद को याद कीजिए अब्दुल हमीद को और याद कीजिए ऐसे सभी सब कम्रा से नानियों को मत ऐसे जंजग में पढ़िए क्योंकि ना तो हूंदू खत्रे में है ना मुसल्मान खत्रे में है धर्म का चस्मों कार देखो पूरा हिंदुस्तान खत्रे में है और रही बात मजभगी मैं मानता हूँ कि सब के मजभ अलग अलग है सब की मानता या लग लग है लेकिन मजभ जुदा जुदा सही वतन तो एक है मजभ जुदा जुदा सही वतन तो एक है है फूल रंग रंग के चमन तो एक है फिर आपसी भैदवा कैसा इरिश्या जलन कैसी इन सब दो मिटा कर एक जुद हो जाओ और आवाज गो कि हम एक है, हम एक है, हम एक है क्योंकि जब कुद्रक नहीं आप लोगों के साथ नाइंसाफी नहीं की तो फिर आपसी नाइंसाफी क्यों क्योंकि जब कोई बच्चा अपनी मा के पेट से जनम लेता है तो उसके माथे पर लिखा रहता है कि ये हिंदू है ये मुसल्मान है नहीं दोस्तों क्योंकि कुद्रक ने तो इंसान को इंसान बनाया कुद्रक ने तो इंसान को इंसान बनाया फिर हमी ने तो उसे हिंदू ये मुसल्मान बनाया क्या उसके माथे पर लिखा रहता है कि तू हिंदू है मुझर्मान है नहीं दोस्तों एक जो भोके हमें अपने भारत देश को आगे बढ़ाना है वो तरक्की की ओर ले जाना है रही बार थाना भावन की इस थाना भावन को महकाने में जितना योगदान पुरू चैर्मेन इंतिजार अजीज का है यह आप सभी लोग जानते हैं थाना होन में अगर चेर्मेर इंतिजार रजीज ने जो भी काम किया है वो धार्मिक भावनाउं से बिल्कुल अलग होगी किया है सबसे पहले तो आपके इस कस्वा थाना होन को कारियान ले दिया जिस कारियाले में आप और हम लोग आज खड़े हैं सभी तरह कारिया होती है और सभी तरह के कारिया होती है यह जो भुबन सामने कड़ा है यह इनी का एक योगदान है और उसके बाद बारा घर बनवाया वो किसी एक के लिए नहीं बनवाया सभी के लिए बनवाया चर्थावल वस इस्टाइब बनवाया सभी के लिए बनवाया यानि कि अब तक जो भी कालिये कस्बे में कराए वस सभी के लिए कराए तो मैं आप लोगों से गुजारिश करना चाहता हूँ कि कस्वे के विकास को और आगे बढ़ाने के लिए मानने चैर्मेन और हमारी अध्यक्षा रफद परवीन जी का साथ दें और इनको गुम्रह करने की खोशिश न करें इनको विकास के लिए प्रेजिन करें किसी बात के साथ मैं अपनी बात खतम करता हूँ और अपनी चैर्मेन साहिबा से गुजारिश करता हूँ कि हमारे कस्वे को और नहीं ऐसे ऐसी विमार थे और कस्वे में ऐसे ही विवास करें जय हिंद जय भान